नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए ट्यूटोरियल में। अपने आज के ट्यूटोरियल में अपने स्क्रीन पर बनी हुई ये जो आप Double Bearing assembly देख रहे हैं, इस असेंबली को आज हम बनाएंगे SolidWorks दो हज़ार बीस पर। तो आप मेरे साथ इसे बनाना शुरू कर सकते हैं दोस्तों। मेरे साथ आपने पहले भी इस असेंबली को अलग अलग सॉफ्टवेयर्स पर बनाया है। इसे बनाने के लिए हम चार कंपोनेंट्स बनाएंगे। पहले तो ये जो नीचे वाला पार्ट जो ये हाईलाइट हो रहा है ये है इसका बेस। बेस के बाद इसके ऊपर ये कैप लगी है। कैप के और बेस के बीच में ये जो दो सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट्स हैं ये बुशेस हैं और इनकी टाइटनिंग के लिए हमने यहाँ पर बोल्ट बनाए हैं। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो पहले तो मैं इस फाइल को यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ। फाइल को क्लोज़ करने के बाद ये जो स्क्रीन हमारे सामने इस वक्त आपको दिखाई दे रही है ये वो स्क्रीन है जब हम SolidWorks के आइकन पर डबल क्लिक करते हैं तो जो पहली स्क्रीन आती है वही है। यहाँ से मैं नई फाइल को ओपन कर रहा हूँ। देखिए मैंने न्यू पर क्लिक किया, पार्ट पर क्लिक किया, ओके। अब एक नई फाइल ओपन होगी। यहाँ से जब नई फाइल ओपन होगी तो इस तरह से हमें दिखाई देगी। तो अब यहाँ से हम स्केच बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हमें बेस बनाना है दोस्तों। बेस बनाने के लिए मैंने यहाँ स्केच पर क्लिक किया, ये देखिए यहाँ से फ्रंट प्लेन पर क्लिक किया। फ्रंट प्लेन पर क्लिक करने के बाद लाइन कमांड की मदद से हम ये स्केच बनाएंगे। तो ये लिया लाइन और इसके बाद यहाँ से इस डायरेक्शन में इस तरह बढ़े देखिए, और उसके बाद यहाँ से हम लेंगे आर्क। ये लिया थ्री पॉइंट आर्क। एक क्लिक इस एंड पर किया और एक क्लिक बिल्कुल सीधे आगे जाकर इस एंड पर, और उसके बाद देखिए कर्सर को नीचे लेकर आएंगे। जब ये पोजीशन आएगी, जब सेंटर बिल्कुल बीच में आ जाएगा तो क्लिक कर देंगे। इसके बाद फिर से लाइन पर गए, इस एंड पॉइंट पर क्लिक किया, यहाँ से राइट हैंड आए। फिर इसके बाद आते हैं हम यहाँ से नीचे की तरफ, राइट कंट्रोल जेड करता हूँ। ये लाइन वर्टिकल सॉरी हॉरिजॉन्टल नहीं है। लाइन पर जाएंगे दोबारा, नीचे आएंगे अब इस तरह से और इस डायरेक्शन में आ जाते हैं। यहाँ से एक एंगल में जाएंगे और फिर यहाँ से नीचे आ जाएंगे। एस्केप दबाकर कमांड से बाहर निकले। अब यहाँ डायमेंशनिंग कर लेते हैं हम। डायमेंशनिंग करने पर ये जो लाइन है ये हो जाएगी बीस और इसके बाद ये जो रेडियस है ये हो जाएगी, ये हो जाएगा आर फिफ्टीन। इसके बाद ये लाइन जो है इसे हम ले लेंगे बीस अच्छा, अब एक काम इसमें और करते हैं, एस्केप दबाकर मैं कमांड से बाहर निकल रहा हूँ। इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में एक रिलेशन हम बना लेते हैं, ये हो जाएंगे वर्टिकल अलाइनमेंट हो जाएगा इन दोनों के बीच में। और इसके बाद कमांड से फिर बाहर निकल आए। अब इस पॉइंट और कंट्रोल दबाया हुआ है मैंने, और इस पॉइंट के बीच में भी हमें यही रिलेशन बनाना है, ये भी वर्टिकली अलाइन हो जाएंगे इस तरह से। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्मार्ट डायमेंशन पर दोबारा क्लिक किया मैंने, इस वर्टिकल लाइन की डायमेंशन हो जाएगी बीस और यहाँ से ये जो लाइन है ये हो जाएगी तीस एम एम की। तो ओवरऑल हाइट जो है इस ऑब्जेक्ट की हो जाएगी पचास एम एम। यहाँ से हमने ये इसको इस तरह से लिया, ये हो जाएगा पैंतालीस। पैंतालीस के बाद यहाँ से ये जो डिस्टेंस है ये हो जाएगा दस, और ठीक इसी तरह से ये जो डिस्टेंस है ये भी हो जाएगा दस। ओके, तो अब यहाँ से इस पॉइंट के बीच की जो दूरी है ये हम ले लेंगे पच्चीस, क्योंकि ओवरऑल जो हाइट है इस ऑब्जेक्ट की वो है पचास, तो ये हमने पच्चीस ले लिया। तो इसके बाद हम यहाँ से सेंटर लाइन एक लेंगे। ये देखिए, ये सेंटर लाइन हमने ली, ये रेफरेंस के लिए। अब इस पूरे ऑब्जेक्ट को हमने विंडो बना के सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम लेंगे मिरर एंटिटीज, मिरर अबाउट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद इस सेंटर लाइन को क्लिक करेंगे। यहाँ ये देखिए इसके मतलब अबाउट जो है ये ऑब्जेक्ट मिरर हो गया यहाँ से। ओके, तो इस तरह से हमें ये दिखाई देगा। अब यहाँ से हम फीचर्स एक्सट्रूड पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम ले लेंगे मिड प्लेन, और इसके बाद ये जो आ, ये वाला डिस्टेंस है, यानी कि इसकी जो मोटाई है, थिकनेस है, ये साठ ले लेंगे। इसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे तो ये हमें इस तरह से नजर आएगा ऑब्जेक्ट। अब इसके बाद हमें इसके ऊपर एक प्रोजेक्टेड पोर्शन भी बनाना है। उसे बनाने के लिए हम फिर से स्केच पर क्लिक करेंगे और ये फेस जो है, ये फेस इसे सेलेक्ट करेंगे। जैसे ये फेस सेलेक्ट होगा, ये देखिए यू सी एस जो है वो इस फेस पर आ जाएगा। अब यहाँ से मैं कंट्रोल के साथ न्यूमेरिक एट की प्रेस करूँगा तो ये स्केच ओरिएंटेशन जो है हमें दिखाई देने लगेगा। अब यहाँ से ये देखिए, पहले तो हम यहाँ से कन्वर्ट एंटिटीज ले लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पूरा पूरा जो चेन है इसे हमने सेलेक्ट करके प्रोजेक्ट कर लिया। अब यहाँ से आगे ये देखिए, एक सर्कल ये बनाया और एक सर्कल और बना दिया। अब एस्केप दबाकर कमांड से बाहर निकले, दोनों ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट किया और इन्हें इस तरह से एक एक करके कर लेते हैं। एक बार इस पर क्लिक किया और कंट्रोल दबाकर दूसरी बार इस पर क्लिक किया। अब इन दोनों के बीच में रिलेशन हमने इक्वल का रखा और बाहर निकल आए। स्मार्ट डायमेंशन पर क्लिक किया। इसके बाद यहाँ से इसका डायमीटर चेंज करके कर देंगे पचास। अब यहाँ से आगे बढ़ते हुए देखिए यहाँ से मैंने ट्रैक किया इसे। ट्रैक करने के बाद इस डायरेक्शन में आगे बढ़े और सर्कल को क्रॉस करते हुए लाइन ऊपर ले गए। अब यहाँ से ये डिस्टेंस जो है ये हो जाएगा हमारा पंद्रह एम एम और यहाँ से ये जो इस सर्कल का क्वाड्रेंट है, मतलब ये जो पॉइंट है इसका, यहाँ से आगे बढ़ेंगे इस तरह से ये लाइन बढ़ाते हुए ट्रिम एंटिटीज यूज करेंगे और ये देखिए इसके जूम करके इसके भीतर का जो ये पार्ट है इसे ट्रिम करेंगे, यहाँ से इसे ट्रिम कर लेंगे, एस्केप दबाएंगे। इसके बाद यहाँ से हमने रेफरेंस के लिए एक सेंटर लाइन ले ली। ये देखिए बीच में जो पॉइंट मिला यहाँ से एक वर्टिकल सेंटर लाइन बनाई। अब मिरर एंटिटीज पर क्लिक किया, एक क्लिक यहाँ, एक क्लिक इधर, एक क्लिक नीचे, ये तीन लाइनें हम मिरर करेंगे। मिरर अबाउट पर क्लिक करने के बाद इस सेंटर लाइन पर क्लिक करेंगे और ओके। ये देखिए इस तरह से ये ऑब्जेक्ट हमें नजर आने लगेगा। अब ट्रिमिंग करनी है हमें। ट्रिमिंग करते हुए देखिए ये ऊपर का पोर्शन सारा ये रिमूव कर देंगे, ये रिमूव हो जाएगा और ये भी रिमूव हो जाएगा। तो ये ये इस तरह से हमें देखिए स्केच क्लोज हो गया। यहाँ पर ये नीचे से भी क्लोज है और इधर से भी क्लोज है और ये साइड्स जो हैं यहाँ पर भी हमें ट्रिमिंग करनी होगी। ये देखिए ये ये हिस्सा भी ट्रिम हो जाएगा। अब ओके, फीचर्स एक्सट्रूड, इसे हम आगे की तरफ लेंगे कितना, दस एम एम और ओके कर दिया हमने। अब इसी प्रोजेक्टेड पोर्शन को हम दूसरे साइड बनाना चाहते हैं तो हमें दोबारा नहीं बनाना पड़ेगा, हम इसे मिरर कर लेते हैं। तो यहाँ से ये देखिए ये है थ्री डी मिरर, मिरर पर क्लिक किया, मिरर प्लेन हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। ये प्रोडक्ट ट्री को ओपन करेंगे, यहाँ से ये फ्रंट प्लेन आ जाएगा। फ्रंट प्लेन हमने रेफरेंस ले लिया और बॉस एक्सट्रूड टू ये जो हमें नज़र आ रहा है इस पर क्लिक किया और ओके पर क्लिक कर दिया। तो ये देखिए दूसरे साइड पर ये मिरर हो गया। अब इसके बाद हमें इस पर कुछ होल बनाने हैं, तो वो होल बनाएंगे हम। होल बनाने के लिए दोबारा स्केच पर गए, ये फेस जो सबसे ऊपर वाला फेस है इस पर क्लिक किया, कंट्रोल के साथ न्यूमेरिक एट प्रेस करेंगे हम। अब यहाँ पर हमें होल बनाना है। देखिए यहाँ से ट्रैक करते हुए मैं ऊपर लेकर गया और फिर यहाँ पे कहीं पे भी, और फिर उसके बाद इससे मिलते जुलते यहाँ पर। अब यहाँ करना क्या है हमें कि इन तीनों को हमने कंट्रोल दबा के ऐसे सेलेक्ट किया और यहाँ से इक्वल पर क्लिक कर दिया। अब इनका डायमीटर इक्वल हो गया। अब इनकी लोकेशन देखते हैं क्या है। लोकेशन यहाँ से पहले तो हम यहाँ डायमीटर देख लेते हैं, ये दस एम एम लेना है हमें। एक को चेंज करेंगे, बाकी तीनों मतलब बाकी दोनों जो है वो अपने आप चेंज हो जाएंगे। अब यहाँ से इनकी लोकेशन पर ये देखिए, ये जो डिस्टेंस होगा ये तीस ही होगा और तीस ही निकला इसमें। अच्छा, अब यहाँ से ये जो डिस्टेंस होगा ये साठ एम एम होगा और यहाँ से ये भी साठ एम एम होगा। ओके, अब इसके आगे बढ़ते हुए हम आ, इन्हें वर्टिकली अलाइन कर लेते हैं। पहले तो यहाँ से इन डिस्टेंसेस को भी हमें लेना होगा, ये हो जाएगा पंद्रह इस तरह से। अब एक सेंटर लाइन बनाएंगे, हॉरिजॉन्टल सेंटर लाइन बना लेते हैं यहाँ। ये देखिए, ये ये रहा मिड पॉइंट, यहाँ से एक इधर की तरफ हमने सेंटर लाइन बनाई। अब एस्केप दबाकर बाहर निकले कमांड से, मिरर एंटिटीज पर क्लिक किया, एक क्लिक इधर, एक क्लिक इधर और एक क्लिक इधर किया, मिरर अबाउट, ये सेंटर लाइन का रेफरेंस ले लिया और ओके पर क्लिक किया। तो देखिए इस तरह से ये स्केच बन गया आपका। अब यहाँ से हम इसे फीचर्स में जाकर एक्सट्रूड कट करेंगे और इसकी जो डेप्थ होगी वो हो जाएगी तीस एम एम और यहाँ से ओके पर क्लिक करेंगे। ये देखिए होल इस तरह से हमें नजर आएंगे। अब जो है इसके जितने भी कॉर्नर्स हैं उन्हें हमें फिलेट करना है। तो फिलेट करने के लिए देखिए यहाँ फिलेट पर गए, वैल्यू यहाँ पर दे देंगे एक एम एम, एक टाइप करके एंटर प्रेस किया और उसके बाद ये पूरे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया। अब देखिए देखिए धीरे धीरे इसमें ये एजेस जो है वो सेलेक्ट हो रही हैं। अब यहाँ पर एक लिस्ट आ जाएगी जिसमें सभी एजेस होंगी। इस तरह से देखिए ये इसके सारे कॉर्नर्स हमने फिलेट करके यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे हम, इस तरह से नजर आएगा। चलिए अब इसका हम कलर चेंज करते हैं या इसकी अपीयरेंस चेंज करते हैं। यहाँ कर्सर को ले जाकर राइट क्लिक करेंगे और अपीयरेंस, बॉडी, अब यहाँ से हम ये देखिए ये अपीयरेंस है, ये हमने ले लिया मेटल। मेटल में हम आ जाएंगे, इसको हम ले लेते हैं स्टील पे, पॉलिश्ड स्टील ले लिया हमने यहाँ से और ओके कर दिया। इस तरह से हमें ये ऑब्जेक्ट नज़र आएगा। अब इसको सेव कर लेते हैं हम, सेव एज, इसे डेस्कटॉप पर लेंगे हम। यहाँ पर हम इसे सेव करेंगे बेस वन के नाम से और यहाँ सेव। ये कंपोनेंट हमारा सेव हो गया। तो अब आगे बढ़ते हैं, हम इसको कैंसिल करते हैं, नई फाइल ओपन करते हैं। ओके, अब हम बनाएंगे कैप। ये नई फाइल ओपन हो गई। इसके बाद हमने यहाँ देखिए स्केच पर क्लिक किया, फिर दोबारा यहाँ स्केच पर क्लिक किया, फ्रंट प्लेन ले लिया। अब यहाँ से हमें बनाना है पहले ये सेंटर रेक्टेंगल पर क्लिक किया, एक क्लिक सेंटर पर और इस तरह से एक क्लिक बाहर। अब स्मार्ट डायमेंशन पर जाने के बाद इसे हम कर देंगे एक सौ चालीस और ये लाइन हो जाएगी पच्चीस। एस्केप दबाकर कमांड से बाहर निकलेंगे। अब यहाँ से लेंगे सर्कल, यहाँ पे कहीं पे भी देखिए इस लाइन पर हम सेंटर मार्क करेंगे और एक सर्कल बनाएंगे और यहाँ पर भी एक सेंटर मार्क करके सर्कल बना लेंगे। एस्केप दबाकर कमांड से बाहर निकलेंगे। पहला क्लिक इस सर्कल पे, दूसरा क्लिक इस सर्कल पे, कंट्रोल की प्रेस की हुई है मैंने, और यहाँ से इक्वल पर क्लिक कर देंगे तो ये दोनों सर्कल का डायमीटर इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ से स्मार्ट डायमेंशन पर क्लिक किया, यहाँ से इस सर्कल का डायमीटर हम कर देंगे तीस। अब सेंटर से इसका ये चेंज कर लेते हैं डिस्टेंस, ये हो जाएगा पैंतीस एम एम और ये डिस्टेंस भी इस साइड भी ये पैंतीस एम एम हो जाएगा। ओके, तो इतना बनाने के बाद आगे ट्रिम पर क्लिक करेंगे और ये देखिए ये नीचे वाला पोर्शन इसे रिमूव कर देंगे। ये हमारा स्केच तैयार हो गया। ट्रिम पर क्लिक किया, यहाँ से ओके पर क्लिक किया, बाहर निकलेंगे स्केच से, फीचर्स एक्सट्रूड। अब यहाँ से लेंगे हम मिड प्लेन का ऑप्शन और उसके बाद साठ एम एम का थिकनेस के वैल्यू और ओके। ये इस तरह से ये ऑब्जेक्ट हमें नज़र आएगा। अब इसके ऊपर प्रोजेक्टेड पोर्शन बनाना है, स्केच पर क्लिक किया दोबारा और ये फेस सामने वाला इस पर क्लिक किया, कंट्रोल के साथ न्यूमेरिक एट की प्रेस किया मैंने। इसके बाद यहाँ से हम कन्वर्ट एंटिटीज़ लेते हैं। कन्वर्ट एंटिटीज़ लेने के बाद हम ये पूरा फेस ले लेंगे यहाँ से।
और ओके पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए पूरा फेस जो है इस पर ये प्रोजेक्ट हो गई लाइनें। अब यहाँ से आगे ये सर्कल और ये देखिए ये आर ट्वेंटी फाइव दिखा रहा है, टेंजेंट भी दिखा रहा है, यहीं पे क्लिक कर दिया। ऐसे ही ये सर्कल भी बनेगा, इसकी रेडियस जो है वो ट्वेंटी फाइव होगी। अब ट्रिमिंग, ट्रिम पर क्लिक किया हमने, देखिए ये इस तरह से ये पोर्शन हमने दोनों तरफ से रिमूव कर दिया। इसके बाद ये सामने वाला पोर्शन रिमूव कर दिया। इसके बाद यहाँ से ये देखिए ये ट्रिम हो गया, ये ट्रिम हो गया, और इसके बाद हम ये पोर्शन जो बीच वाला है इसे ट्रिम कर देंगे। तो ये ऑब्जेक्ट इस तरह से हमें नजर आएगा। ट्रिम पर यहाँ ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ से फीचर्स, एक्सट्रूड, ओके। इसको जो प्रोजेक्टेड पोर्शन बाहर निकलेगा ये भी इसकी थिकनेस हो जाएगी दस एम एम। ये ओके पर क्लिक कर दिया, अब ये इस तरह से हमें नजर आने लगा। यहाँ से हम गए मिरर, फ्रंट प्लेन, और इस तरह से देखिए मिरर हो गया। अब इसमें भी हमें पीछे यहाँ से या तो ऊपर से या फिर नीचे से कहीं से भी हम इसमें, क्योंकि जो होल बनने हैं वो आर पार बनने हैं, थ्रू होल बनने हैं। स्केच पर क्लिक किया, ये देखिए ये फेस ले लिया, कंट्रोल के साथ न्यूमेरिक एट दबाया। अब यहाँ पर हम सेम वही लोकेशन फॉलो करते हुए उतने ही डायमीटर के होल बनाएंगे। ये देखिए एस्केप दबाकर बाहर निकले, तीन सर्कल बनाए, एक क्लिक इस पे, एक क्लिक इस पे और एक क्लिक इस पे। कंट्रोल की मैंने प्रेस किया हुआ है। अब यहाँ से इक्वल, ये तीनों का डायमीटर इक्वल हो गया। स्मार्ट डायमेंशन पर जाने के बाद किसी भी एक सर्कल का डायमीटर हम दे देते हैं। यहाँ पे हमने ले दिया इसको दस एम एम, तो ये तीनों सर्कल दस एम एम के हो गए। अब यहाँ से इनकी जो एक्स वाई पोजीशन है उसको हम यहाँ से चेंज करेंगे। ये डिस्टेंस ये हो जाएगा तीस और यहाँ से ये डिस्टेंस हो जाएगा पंद्रह। इसी तरह से ये चेंज हमें इधर भी करना होगा, ये भी हो जाएगा पंद्रह। ओके, अब <clears throat> एक इसमें कंस्ट्रेन हम और अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से हमने ये ले लिया, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट ये, इन दोनों को हमने वर्टिकली अलाइन कर दिया, ये वर्टिकल ले लिया यहाँ से। ओके, चलिए अब इसको मिरर कर लेते हैं हम। मिरर करने से पहले हम ये वाली एक जो ये पोजीशन है इसको भी यहाँ से, ये देखिए ये हो जाएगा साठ।
इधर से भी साठ और दूसरी तरफ से भी साठ एम एम ये ले लिया। और यहाँ से हम ले लेंगे सेंटर लाइन। इसके बाद यहाँ से आगे बढ़ते हुए हम मिरर एंटिटीज पर जाते हैं। एक, दो, तीन, मिरर अबाउट और ये सेंटर लाइन, यहाँ से ओके। ये स्केच हमारा रेडी हो गया। फीचर्स, एक्सट्रूड कट, यहाँ से इसको थोड़ा सा हम टिल्ट करेंगे और यहाँ ले लेंगे थ्रू ऑल और ओके। तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर ये भी क्लियर हो जाता है। अब इसमें भी फिलेट करना है तो वही प्रोसीजर फॉलो करेंगे। फिलेट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर वैल्यू देंगे एक और एंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद विंडो बना के पूरे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे। धीरे धीरे ये सारी एजेस को जो है वो सेलेक्ट कर लेगा और फिलेट कर देगा। ओके, ये अब इसका भी अपीयरेंस हम चेंज कर लेते हैं। यहाँ से बॉडी राइट क्लिक किया था मैंने तो ये ऑप्शंस आए थे, ये ध्यान रखिएगा। स्टील ब्रश, ये पॉलिश्ड स्टील ले लिया हमने जो पहले उसमें लिया था, और ओके कर दिया यहाँ से। तो ये इस तरह से दिखेगा। इसे भी हम सेव कर लेते हैं यहाँ से सेव एज, डेस्कटॉप पर मैंने सेव कर लिया इसे कैप वन के नाम से, सी ए पी वन, और यहाँ पर दोस्तों ये कंपोनेंट भी सेव हो गया। इसके बाद हमें दूसरा कंपोनेंट एक बुश बनाना है, तो फाइल मैंने क्लोज कर दी। क्लोज करने के बाद यहाँ से नई फाइल ओपन करेंगे। ओपन कर दिया इसे भी, और ये फाइल नई नज़र आ रही है। अब इसमें हमें एक बुश बनाना है, तो बुश बनाने के लिए स्केच पर क्लिक किया, ये देखिए इस तरह से। यहाँ मैं ले लेता हूँ राइट प्लेन और सेंटर लाइन पहले ही मार्क कर लेते हैं हम, और इसके बाद यहाँ से ये देखिए इस तरह से मैं ये जो फिगर है वो बना रहा हूँ। अब देखिए यहाँ चेंजेस क्या क्या करने हैं। पहला चेंज तो ये है कि ये है नब्बे, ओके, और सेंटर से इसे ले लेते हैं पैंतालीस, ये बीच में आ गया। अच्छा, अब यहाँ से ये जो डिस्टेंस है ये है ग्यारह और सेंटर से ही ये डिस्टेंस जो है, एस्केप दबाकर मैं पहले कंट्रोल जेड कर ले रहा हूँ। ये देखिए ये है पोजीशन। स्मार्ट डायमेंशन पर दोबारा जाएंगे, इस लाइन और इस पॉइंट के बीच का ये जो डिस्टेंस है ये है पंद्रह। ये देखिए छोटा हो जाएगा यहाँ से। अब इस लाइन और इस पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है वो है बीस और ये जो डिस्टेंस है ये है दस। अब ये स्केच तैयार है यहाँ से और फीचर रिवॉल्व और ओके। सेंटर लाइन हमने बनाई थी उसको ही एक्सिस ऑफ रेवोल्यूशन ले लिया। अब यहाँ से हम ये देखिए फिलेट के नीचे यहाँ चैम्फर नज़र आ रहा है, तो हम एक एम एम का चैम्फर ले लेते हैं। यहाँ वैल्यू रखी एक एम एम, एक टाइप करके एंटर प्रेस किया। एक तो ये वाली जो एज है और दूसरा इस एज पर हमने क्लिक किया और यहाँ से ओके पर क्लिक कर दिया। तो ये देखिए one into forty five degree ये इसके दोनों कॉर्नर्स पर, दोनों जो एजेस नज़र आ रही थी इस पर चैम्फर हो गया। अब राइट क्लिक किया यहाँ पर, अपीयरेंस बॉडी, और इससे अब हम ले लेते हैं ब्रास में ले लेते हैं पॉलिश्ड ब्रास और ओके। यहाँ से अब इसे सेव कर लेते हैं, सेव एज। डेस्कटॉप पर मैं इसे बुश वन के नाम से सेव कर लेता हूँ। ये देखिए इसके यहाँ पे सेव हो गया और ओके पर क्लिक किया मैंने यहाँ से, सॉरी मैं कैंसिल किया फाइल को। इसके बाद एक नई फाइल ओपन करते हैं। नई फाइल ओपन करने के बाद यहाँ से हम ओके पर क्लिक करेंगे। अब इधर से डिज़ाइन लाइब्रेरी पर क्लिक करते हैं, टूल बॉक्स पर क्लिक करेंगे, A N S I metric, bolts and screws. अब यहाँ से हम जो है मशीन स्क्रूज हैं, जैसे ये आपको नज़र आ रहा है। अब हम एक नई फाइल ओपन करते हैं। यहाँ से नई फाइल ओपन की हमने, असेंबली पर क्लिक किया, ओके पर क्लिक किया। अब हम इसे असेंबल करेंगे। असेंबल करने के लिए यहाँ से देखिए अब ये आ, इसे कैंसिल किया, आ, ब्राउज पर क्लिक किया हमने। ब्राउज पर क्लिक करने के बाद जाएंगे डेस्कटॉप। डेस्कटॉप पर ये देखिए ये है बेस वन। ओपन पर क्लिक किया। ओपन पर क्लिक करने के बाद इसे हमने इसी ओरिएंटेशन में यहाँ पे क्लिक कर दिया और ये फिक्स हो गया अपनी जगह पे। अब इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से ये फ्लोट पर क्लिक करेंगे तो ये फ्लोटिंग हो जाएगा, फिक्स नहीं होगा अपने उसी पोजीशन पर। अब हम क्या करेंगे कि ये जो पोजीशंस हैं प्लेन की और इसके कंपोनेंट के प्लेन्स की पोजीशन अलग होंगी, तो इन्हें हम मेट करा देंगे। तो मेट पर क्लिक किया मैंने। मेट पर क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ से फिर इसे एक्सपेंड किया। अब ये है असेंबली जो हमने ओपन की थी उसमें जो टॉप प्लेन है उस पर क्लिक किया और ये है कंपोनेंट का टॉप प्लेन। देखिए दोनों में डिफरेंस है। ये देखिए ये है कंपोनेंट का टॉप प्लेन, ये डिफरेंस है। इस पर क्लिक किया हमने, ये देखिए ये फिक्स हो गया ये जाकर, और यहाँ से हमने ओके पर क्लिक किया। अब अगला मेट हमें क्या कराना है, तीनों प्लेन सब मेट करा देंगे। टॉप लिया था, अब ले लिया हमने फ्रंट प्लेन, ये असेंबली का है, और यहाँ से ये है फ्रंट प्लेन, ये है कंपोनेंट का, ये मेट हो गया। यहाँ से ओके कर दिया, ये देखिए। इसके बाद ये लिया राइट प्लेन, ये देखिए यहाँ पर है, और ये है कंपोनेंट का राइट प्लेन ये। अब ये तीनों प्लेन जो हैं असेंबली के और कंपोनेंट के मैच कर रहे हैं। अब ये एक जगह पर फिक्स हो गया है। ओके, अब इसके बाद हम अगला कंपोनेंट लेकर आएंगे कैप। यहाँ से लिया इंसर्ट कंपोनेंट और ये ओपन हुआ जैसे ही, ये है cap one, cap one, okay open किया इसे। देखिए इस, इस तरह से ये सामने आया हमारे, यहीं पे क्लिक कर दिया हमने ऊपर। अब जो है मेट कराएंगे इसे, मेट पर क्लिक किया हमने। अब एक क्लिक जो है वो इस फेस पर होगा यहाँ पर, और एक क्लिक इस फेस पर, ये देखिए ऐसे दिखने लगा। यहाँ से हमने ओके कर दिया और मेट को कैंसिल किया और यहाँ से मूव, देखिए ये थोड़ा सा ऊपर की तरफ ड्रैग करके इसे मूव कराया। Okay clear. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम अगला जो मेट कराएंगे वो क्या होगा, यहाँ से अब हम ये कंसेंट्रिक करा देंगे यहाँ से। अब ये देखिए कंसेंट्रिक यहाँ पर ये हाईलाइटेड है और हमने ओके पर क्लिक कर दिया। ये देखिए अपनी सही जगह पर जाकर ये बैठ गया। अच्छा, अब इसके बाद यहाँ से ओके पर क्लिक किया हमने। अब हम लेकर आएंगे क्या, बुशेस। यहाँ से इंसर्ट कंपोनेंट, बुश वन ओपन, यहीं पे क्लिक कर दिया इसे, और मेट, मेट के बाद ये टेंजेंसी मतलब इस फेस की और ये ये दोनों कंसेंट्रिक कर दिया हमने, देखिए इस तरह से। ओके, अब इसका जो फेस है ये फेस और यहाँ से ये फेस और ओके, ये देखिए ये असेंबल हो गया अपनी जगह पर। कैंसिल पर क्लिक किया। अब हमें यही रिपीट करना है, तो हम यहाँ से जाएंगे insert component, copy with mates, selected components, यहाँ से ये हमने बुश पर क्लिक किया और ये देखिए यहाँ से आगे बढ़ेंगे। कंसेंट्रिक में हम जो है वो रिपीट ना करके यहाँ क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हम रिपीट कर सकते हैं, ये देखिए, और यहाँ से ओके और ये कैंसिल। तो ये देखिए दो बुशेस जो हैं इसमें लग गए। अब इनमें हमें बोल्ट लगाना है। बोल्ट हमने बनाया तो था नहीं, हम इसी की डिज़ाइन लाइब्रेरी से बोल्ट ले लेंगे। यहाँ से ये देखिए ये है डिज़ाइन लाइब्रेरी, इस पर क्लिक किया। इसमें ये एक्चुअली पहले से ओपन है, मैं इसमें आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए जब हम डिज़ाइन लाइब्रेरी पर जाएंगे ये हमें इस तरह से कुछ नज़र आएगी। यहाँ पे ये टूल बॉक्स है, टूल बॉक्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए ये इतने सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ से हमने लिया A N S I metric, bolts and screws. अब यहाँ से हम ले लेते हैं ये हेक्सागोनल हेडेड स्क्रू है, इसके अंदर जाएंगे। यहाँ से हमने ये हेक्सागोनल बोल्ट, ये जो सिंपल सा है, यहाँ से ड्रैग करा के इसे यहाँ लेकर आए। देखिए इस तरह से ये नज़र आ रहा है। अब इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो हम चेंज करेंगे अपने अकॉर्डिंग। यहाँ से ले लेते हैं हम एम टेन और इसकी लेंथ हम ले लेंगे पचास। अब इसमें थ्रेड का क्या है, देखिए कि ये थ्रेड लेंथ जो है ये हमने ले ली पचास ले ली। यहाँ पे हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं उसे, मतलब ये पूरे पोर्शन, ये जो शैंक का पोर्शन है इस पर ये थ्रेडेड रहेगा। सिंप्लीफाइड में हमें थ्रेड नहीं दिखाई दे रहेगी। देखिए कॉस्मेटिक में हमें ये इस तरह से नजर आएगी, मतलब हमें दिखाई दे रही है लेकिन इस पर बनी नहीं है। हाँ, यहाँ से लेकिन अगर हम ये ऑप्शन चेंज करके स्केमेटिक कर देते हैं तो अब हमें जो है ये थ्रेड जैसे फिजिकली जो बनी होती है थ्रेड हमें नजर आएगी। हम जो चाहे वो ऑप्शन ले लेते हैं। चलिए हम यहाँ से कॉस्मेटिक ले लेते हैं और यहाँ से ओके पर क्लिक कर देंगे। तो ये हमें हमें ये कैसे चाहिए, यहाँ से हम एस्केप पर क्लिक कर देते हैं क्योंकि बाद में हम कॉपी विद मेट्स यूज़ कर लेंगे। इस तरह से हमें दिखाई दे रहा है। अब यहाँ से मेट ले लिया हमने मेट लेने के बाद बस इसमें हम ये इंसर्ट करते चले जाएंगे। यहाँ से ये फेस ले लिया इसका अंदर वाला, और इसका ये हो जाएगा आपका शैंक का ये फेस। अब ये उल्टा इसमें जा रहा है, यहाँ से हम कर देंगे फ्लिप। ये देखिए इस तरह से दिखाई देगा। अब हमें यहाँ से ओके पर क्लिक किया। अब ये फेस जो है अभी पूरा मिला नहीं है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, कैंसिल, और मेट से बाहर निकलने के लिए हमने कैंसिल किया था, कंस्ट्रेंट्स को कैंसिल नहीं किया था। यहाँ से मूव कंपोनेंट पर क्लिक किया, ये ड्रैग करके ऊपर की तरफ लेकर आ गए। ये देखिए ये इस तरह से खुल रही है असेंबली। ये इस वजह से खुल रही है क्योंकि अभी हमने यहाँ पर एक कंस्ट्रेंट अप्लाई करना रह गया था। इस पर क्लिक करके बाहर निकले, मेट ले लिया यहाँ पर। अब एक क्लिक इधर कर लेते हैं और एक क्लिक इधर कर लेंगे, तो ये देखिए वापस अपनी जगह पर आ जाएगी असेंबली। ओके, अब ये इसमें दिक्कत नहीं आएगी। एक कंस्ट्रेंट जो था वो शायद कम पड़ रहा था इसमें, जो कि हमने अभी कर लिया। अब इसे अगर हम ड्रैग करके ऊपर नीचे लेकर आते हैं तो I don't think so कि ऐसा कुछ दिक्कत आनी चाहिए। ये देखिए अब ये दिक्कत नहीं आ रही है। ओके, क्योंकि उधर से भी वो फिक्स हो गया। अब बाहर निकलेंगे यहाँ से, मेट पर क्लिक किया। देखिए गलती करना बहुत ज़रूरी है, जब तक हम गलती नहीं करेंगे तब तक हमें समझ में नहीं आएगा कि उसको सुधारें कैसे। तो ये फेसेस हमने आपस में मिला दिए, ओके कर दिया। अब कॉपी विद मेट्स यूज़ करेंगे हम और इन सभी बोल्ट्स को इसमें फिट कर देंगे। अच्छा, यहाँ से आगे बढ़ते हुए ये देखिए copy with mates, component selected, यही कंपोनेंट ले लिया हमने। यहाँ से ये आगे बढ़े और ये देखिए इस तरह से आया और इसको रिपीट कर लेते हैं। यहाँ से ठीक है, ओके पर क्लिक किया। उसके बाद फिर से ये देखिए आ रहा है, तो हमने ये ले लिया और इसे रिपीट कर लेते हैं। ओके, फिर यहाँ से ये ले लिया, ये रिपीटेड है। ओके, और देखिए इस तरह से कितने भी मल्टीपल कंपोनेंट्स लगाने हो सेम कंस्ट्रेंट्स को यूज़ करते हुए तो कितना आसान है इसमें। और यहाँ से ओके कर दिया और फिर यहाँ से कैंसिल। तो ये असेंबली हमारी तैयार हो गई डबल बियरिंग की। तो दोस्तों ये थी double bearing assembly in SolidWorks two thousand twenty. अगर दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और उसके साथ साथ मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ उसे कमेंट सेक्शन में डालें। Thank you.